Hello students, आपका बहुत बहुत शागत है MBS and Nursing Classes में देखिए दोस्तों, आज के वीडिये में हम बात करेंगे हैपेटाइटिस के बारे में हैपेटाइटिस जो रोग है यानि डिजीज है, वो आपके लिवर से सम्भान देते है और इसमें लिवर के अंदर आपके Inflammation आजाती है, यानि Susan आजाती है, यदि मैं इस शब्स से बात करूँ हूँ आपके सामने, तो एक शब्स आता है हमारे सामने Hepat और दूसरे शब्स आता है Titus, या फिर Hepa या फिर Titus, तो Hepat शब्स जहां भी आता है हमें उसका लिवर से मतलब निकालना है, यानि इसका मतलब होता है लिवर, और Titus का मतलब होता है Inflammation, क्या होता है? Inflammation, यानि कि लिवर में जब Inflammation आ जाती है, सूजन आ जाती है, तो उसे अपन क्या कहते है? Hepatitis कहे देते हैं और यह Hepatitis आपका 5 प्रकारगा होता है, इस बीडियो के अंदर आपन सारे प्रकारों के बारे में बात करेंगे, क्या कैन के causes हैं, क्या कैन के symptoms हैं, क्या कैन के prevention हैं, सारे बारे में हम बात करेंगे चलिए, सबसे पहले हम Hepatitis के introduction की बात करेंगे, तो Hepatitis एक बहुत बड़ी term है, जिसका मतलब होता है आपका inflammation of liver, यह लिवर के अंदर सूजन आना यह दो हम इसके cause की बात करें, तो most commonly cause होता है यह virus के बारा, यानि कि यह एक प्रकार की viral disease है, ठीक है, लेकिन virus के अलाबा भी कई प्रकार की चीजें हैं, जो कि Hepatitis को cause करती हैं, जैसे आपकी drugs के अंदर आगे आपका alcohol, कुछ chemicals हो जाते हैं, यानि toxins हो जाते हैं, इसके को damage करना start कर देती हैं, और कुछ metabolic abnormalities आजाते हैं, यानि की digestion से सम्बंदित कोई चीजें आजाती हैं, जो कि हमारे किसको disturb कर देती हैं, लिवर को disturb कर देती हैं, और वहाँ पर inflammation है, यानि सूजन आ जाती है, हर एक चीज के बाने हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे, और आपको complete hepatitis यहां पर समझा जाएगा, ठीक है, चलिए, जैसा कि मैं आपको बता हैं कि तीन प्रकार के hepatitis होते हैं, viral hepatitis, जो की virus के द्वारा होता है, alcoholic hepatitis, यानि alcohol का जो consumption है, बहुत जादा मात्रा में हो जाता है, तो उससे जो hepatitis होता है, उसके लावा autoimmune hepatitis, ठीक है, चलिए, स चुकि यह viral disease है, virus के द्वारा हो रहा है, तो इनके virus के नाम भी इसी प्रकार से, यानि hepatitis जो A है, वो किसके द्वारा होता है, hepatitis A virus के द्वारा, ठीक है, इस तरीके से इनके नाम रखे जाते हैं, यहीं मैं आपको समझा दे चलू हूँ, जो hepatitis A है, और hepatitis E है, यह आपस में समानता देखाते हैं, यानि कि यह आपस में एक दूसरे से बिल्कुल लिंक करते हैं, जिस तरीके से hepatitis A है, वो हमेंसा कहता होता है, acute disease होती है, यानि कि एक short term disease है, ठीक है, उसी तरीके से जो hepatitis E है, वो भी कैसा है, acute, sorry, acute ही होता है, लेकिन particularly dangerous in pregnant women, लेकिन dangerous हो जाता है, यह क acute होते हैं, और short term disease of infection हमें cause करते हैं, वहीं यदि हम hepatitis B, C, D की बात करें, ठीक है, तो यह ongoing होता है, यानि कि chronic disease हमें cause करते हैं, यानि कि यह खतरनाक होते है, ठीक है, चलिए, यहां मैं आपको एक summary के अंदर लेके चल रहा हूँ, जिसके अंदर सारे hepatitis की जो types हैं, वो आपक इसको समझ लेजिए, फिर हम detail में आगे बढ़ेंगे, देखे, सबसे पहले बात कर रहे हैं, अपन hepatitis A की, यह किसके द्वारा होता है, hepatitis A virus के द्वारा, ठीक है, यदि हम इसके root की बात करें, तो root होता है, इसका fecal oral root, ठीक है, अगले हम symptoms देखे हैं, तो loss of appetite, diarrhea, fever, नसुआ malize, और jaundice, ठीक है, तो और यह आगे और हम बात कर लेते हैं, 6-week recovery time, यानि कि बहुत जल्दी यह recover हो जाता है, short term disease होती है, और किसी भी तरीकी है कि permanently liver को यह damage नहीं करता है, तो जो hepatitis A disease है, वो काफी कम damage करती है, हमारे liver को काफी कम damage करती है, यानि कि यह कैसी है, acute type की disease है, क तो appetite, loss of appetite, यानि भोग की कमी हो जाती है, diarrhea हो जाता है, यानि कि lose motions हो जाते है, favor आने लग जाता है, और इसके राब आपके जो last stage आती है, इसकी jaundice हो जाती है, जिसे एपन कहा देते है, पीलिया, और पीलिया के अंदर जो skin है, हमारी उसका color क्या होने लग जाता है, yellowish होने है, hepatitis E के समान, अभी बता देते हैं, किस तरीके से E के समान है, देखे, hepatitis E किसके द्वारा होता है, hepatitis E virus के द्वारा, इसका root भी क्या है, fecal oral root है, किस तरीके से, जैसे A का है, fecal oral root, इसका time duration भी क्या है, two to eight weeks, duration है, इसका six week है, देखे, symptoms देखे, symptoms भी बिल्कुल jaundice, नसु करेंगे, ठीक है, यदि ये chronic stage के अंदर चला जाता है, कब जाता है, यदि हमारे immune system, peak हो, या फिर pregnancy के अंदर, मैं आपको बताया था, कि pregnancy के अंदर, जो hepatitis E है, ये chronic stage के अंदर चला जाता है, इसके अलाबा, यदि हमारे immune system बहुत जादा बीक है, तो फिर खतरनाक हो सकता है है, बाकि normally days में, या नर्मल pupils के अंदर ये खतरनाक नहीं होता है, यदि रिस्क होती है, तो cirrhosis की रिस्क होती है, या फिर liver failure की रिस्क हो जाती है, इसके अंदर, इसके अंदर होती है, जो इसका immune system, peak है, और या फिर pregnancy moment, जो pregnant moment है, उनके अंदर ये risk रहती है, तो दो आपके यहां पर कबर हो गए, मैं इसको बिल्कुल अलग shape let कर देता हूं, चलिए, आग मैं दूसरी color की इंकले लेता हूं, चलिए, अब अब मैं बात करेंगे, hepatitis B के बारे में, इसको बाद मैं बनाएंगे, अब अब मैं बात करेंगे, इसके hepatitis B के बारे में, देखे है, मैं एक जहां पर आपको एक बता दू, कि जो hepatitis A virus है, यह कैसा virus है, यह एक RNA virus है, कैसा virus है, RNA virus है, ठीक है, और hepatitis B का virus कैसा है, DNA virus है, ठीक है, और hepatitis C का virus कैसा है, RNA virus है, D का कैसा है, RNA virus है, D का कैसा है, RNA virus है, और E का भी कैसा है, RNA virus है, और E का भी कैसा है, RNA virus है, तो यहां से आपको एक समझ भाई कि यदि हम hepatitis B को छोड़ते हैं तो सारे hepatitis के जो वाईरस है वो कैसे है आरेने वाईरस है तो आपका जीनोम उसका जीनोम है वो बिलकुल अलग है यही रीजन है कि वाईरस है यहीं हम इसके बात करें तो तीनों कैसे है फ्लोड ट्रांस्मिटेड वाईरस है यानि कि बॉड़ी फ्लोड के द्वारा यह ट्रांस्मिट होते हैं और वॉड़ी फ्लोड के अंदर हमारी क्या-क्या चीज आ जाती है हमारी सबसे पहले आ जाती है मुँंगे अंदर सलाइवा फिर आ जाता है हमारे बलड धिर आ जाते हैं हमारा सेमान या फिर वैजाइनल फ्लोड यह सारी चीज़े क्या है हमारी बॉडी फ्लोड है और बॉडी फ्लोड के थ्वारा ही इनका क्या होता है ट्रांस्मेशन होता है जैसे sexual contact तो sexual contact में क्या होता है हमारे जो simon है वो transmit होता है उसके अलावा contaminated needles हो जाती है इसके अलावा हमारे जो tears है infected tears, saliva है यानि कि कोई ऐसा person है जिसको already hepatitis B हुआ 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 है वो यदि किसी ऐसे के साथ sexual contact रखेगा जिसके अंदर hepatitis B का वारस नहीं है तो काफी जाधा chances हैं कि वो सामने वाला person भी क्या हो जाएगा hepatitis B का सिकार हो जाएगा या उससे वो रोगी बन जाएगा ठीक है इसके अलावा contaminated needles का मतलब क्या होता है कि जब blood transfusion किया जाता है तो यदि किसी ऐसे व्यक्ति का hepatitis B से गरसित प्यक्ति का blood ले लिया जाए और उसको फिर इसी ऐसे के अंदर चड़ा दे जाए जिसके अंदर hepatitis B नहीं है तो फिर वो क्या हो जाएगा उससे affect हो जाएगा इसके अलावा मान के चलिए कोई hepatitis B से रोगी है उससे हमने blood को लिया और blood को लेने के बाद उस व्यक्ति का blood को हमने फेक दिया तो फिर हमने उसके और को pack करके रख दिया लेकिन उसी सुईसे हमने किसी दूसरे व्यक्ति का blood लेना चाहा हम यह ले रहे हैं हम ब्लड का transfusion नहीं हो रहा है स्रिफ तक भी ले जा सकता है यदि हम उसके prevention की बात करें तो vaccine available है इसके prevention के लिए जो की कई तरीके से vaccine लगाई जाती है starting के 6 मेने के अंदर बच्चों में लगा दी जाती है ठीक है चलिए हैपिटैटेस-सी की बात करें ये भी किसके द्वारा होता है है PCR कैसा है RNA इसका क्योंुकोण कि होता है blood to blood transmission होता है फिक और किसी भी तरीके से शाइपैटी हो सकता हूं और यह दखाई नहीं देंगे कुछ कुछ symptoms चोटे मोटे दिखाई दे जाते हैं जैसे कि फ्लूलाइक कुछ symptoms जैसे जोखाम बुखार नॉर्मल symptoms आपको देखाई दे जाएंगे लेकिन कुछ बड़े symptoms ऐसे जैसे पी लिया या फिर भूख की कमी या कुछ ऐसा आपको देखाई नहीं देगा ठीक है करते रहे तो वो चीज आपको यहां समझने में अब help करेंगे बी और डी आपस में कैसे कभी कभी या एक जैसे लगते हैं इसी तरीके से जो Haphytiates B है और Haphytiates D है यह क्या है आप उसमें Link हैं कैसे Link है कैसे वह आपको बिताता है कि Haphytiates जो D Jacobs BET DNA वा से अब Haphyton D वाला करके सकर रहता है है Oh, Haphyto isn't B लिया जाता है ठीक है तो या तका ब्लмоड टेस्ट करवाए सिपल हूब निकाला जाता है कि आप हैपिटेतिस ड की सकार है तो हैपिटेटिस ड किसके अंदर रहता है है फ्रेकर बाइट में प्रोंड के अधर थे हमाते के स्षंप्रमित हैं तो सीधी सी बात अब 20 वी इंफेक्टेट होंगे लेकिन यह जुरूए नहीं है यहाँ जाart रहती है तो इसकी लीर फेलियर की क्यों क्योंकि दो दो लोग आपको यहां पर एफेक्ट करें एपटाइस वीफेक्ट कर रहा है और इंक्रीजड रिस्क प्रोक्रेशन टू लिवर्स रोसिस की भी है रिस्क को पढ़ा देता है इसका ट्रांस्मिशन किस तरीके से होता है और अरेन रीने लिस्क होगा क्या प्रोक्रेशन फिर्सक किस तरीके से यहां पर क्या होगा है और यहां पर भी क्या होगा रहेंने तो आप बड़या रओग रहेगा चड़ेगए अब अब आप बात कर रहेंगे इसकी है हैपिटाइटिस की एलकोहलिक हैपिटाइटिस मैं आपको बताया कि जब एलकोहल का बहुत ज्यादा मत्रा में कंजप्शन किया जाता है और काफी लंबे टाइम तक कंजप्शन किया जाता है एक्स्टेंडेंड पीडिड ऑस ताइम हैबी एलकोहल कंजप्शन तो क्या बन जाती है वहाँ पर एलकोहलिक हैपिटाइटिस हो सकता है और हैपिटाइटिस का मतलब क्या है लिवर के अंदर आपका इंफ्लामेटरी कंडिशन ठीक है इसका डिगनोसिस किस तरीके से करेंगे सीबी सी यानि कंप्लीट ब्लड काउंट लिवर फंक्शन टेस्ट अल्ट्रा साउंड करा लिया जाता है सीटी स्कैन ब्लड क्लॉटिंग टेस्ट लिवर बायोप्सी यह सारी चीज़ें इसके दारस को पहचाना जा सकता है पेसेंट नेट्स टू स्टॉप रिसीब ट्रिं थीचियो इम्यूंज जो शब्द है वह शब्ध किससे मिलके बनाए या पर इम्यूनुजी या फिर इम्मुनीटी यह समझे लीज़ें किससे बनाई इम्यूनटी से आ टो का मतला स्वत्य यानि कि खुद से तो यह सेल्स क्या करती है हमारी बॉडी की शुरक्षा करती है ल और वाईरस कहा जाएगा सबसे पहले लेवर के अंदर जाएगा ओंदर हिह पेटो साइट को अपनी कंट्रोल में होता है कि वाईरस गभी भी जिंदा नहीं रहता कि उसको जैसंदा हो जाएगा झाल जीदा में प्र influen hatte was को उसको यह κण में 국 सबस्क्राइब पूरी सेल कंट्रोल में ले लिए तो वायरस की करता है जिनोम को कंट्रोल में ले लेता है और वहां पर अपना डाल देता है जो कि क्या लेकर आया यह आरएने लेक्ट जाया है और इस cell के अंदर इसने अपना genome यानी RNA डाल दिया अब हमारा जो हमारी जो cells की process होती है वो क्या होती है कि उसको कुछ नहीं पता गी है किसका RNA है किसका DNA है उसके पास तो जो भी सूचना आएगी यानि जो भी information आएगी mRNA के द्वारा वो उसके साब से protein बनाना स्टार्ट कर देता है तो अब इसके अंदर किसका RNA है वाइरस का तो वाइरस का RNA है तो वाइरस अपने हिसाब से protein बनवाएगा ठीक है क्योंकि उसके हिसाब से यहाँ पर information एड़ है क्योंकि वाइरस की proteins बननी है तो अब यह cells क्या करेगी तुरंत वाइरस के जैसी protein बनाना स्टार्ट कर देगी तो इसने क्या कर लिए इसको overcome कर लिया अब जैसे ही वाइरस हमारी बॉड़ी के अंदर आएगा तुरंत हमारी जो immune system है हमारा जो immune system हो response करना श्टार्ट करेंगा और जैसे ही immune system देखेगा कि वाइरस है या इंटीजन है इसको खाना ही अच्टार्ट करेगा वाइरस को माना श्टार्ट करेंगा लेकिन साथी- आ रहेने देखती हैं हमारी सेल्स के अंदर यह इनको भी खाना स्टार्ट कर देती हैं लेकर यह सेल्स कौन सी है यह तो हेपेटोसाइट है यह तो हमारी खुद की सेल्स है यह इनको भी मारना स्टार्ट कर देती है और जब हेपेटोसाइट को डेमेज करना स्टार्ट कर देत प्रफिश्ट कर दिया जाता है इस लिवर की को इसलिए अपने से क्या कर देते हैं और यह चीज आपको समझ में आ कई होगी चलिए आगे अपने बढ़ते हैं पैथो फिजिए के अंदर किस तरीके से हमारी बॉडी में काम करता है आधी चीज उमें पहले बता दी फिर से हमक इन्फ्रमेशन आईगी सबसे पहले सूजन आई सूजन के वह आ रहे है क्योंकि हमारे बॉडी में कहीं पर कोई एंटीजन गया है और हमारा जो अब वह सबस्क्राइब होंकि है अब जो कोई में उन प्रेस dov는지 कर लोगें चलता रहselves और व्यक्ती गवर बश्राव है है और ररॉश बिदेरों हो जाती है तो फिर वियक्ति क्या हो जाता है है गवान को प्यार हो जाता है यह इन्वी यह को अब राशक किअ आ अब बह। इस तरीके से जुंधे जो पासिजियो अर्ली सिम्टम्स है नॉर्मली जो सबसे पहले हमें दिखाई देंगे फिर जॉइंट्स पें होने लगेगा फिर हैडएक फिर आएगा फिर नसुआ ना नॉर्मल कांसी जोगाम जो होती है नाक से पानी बगर आना और यदि टेल टेल यानि यदि लंबे समय तक चलता है तो जांडेस हो सकता है और आपका होरी यांति की मतलब क्या है कि होड़ीकि को होता है हुआर्ण की देख हो हेपे रिन है है अब यदि युरेन होगा तो क्यों होगा क्यों कि अंदर से एक वरणड़ कि निकलता है या अपका कूँसे पिगमेंट निकलता है आपका ब्लू रूबिन निकलता है वो हमारे आपके वह हमारे जो फेटस है, वो हमारा जो मल है, उसको क्या बनाता है, यलोईश कलर देता है, लेकिन लिवर हमारा क्या कर रहा है, ठीक से काम नहीं कर रहा है, जब ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो वहां से ब्लू रूबिन क्या होने लग जाता है, लीक होने लग जाता है, और लीक होके वो कहा किड़ीन के अंदर आ जाता है और किड़ीन के अंदर आकर है उसको बढ़ा देता हैया और होने, www. ED. इसलिए कहते हैं कि पीलिया या फिर जॉंडिस होता है उसमें यूरीन की गलर क्या है डार्क होने लग जाता है कि यहीं हम इसके डिग्नोसिस की बात करें तो कैसा होगा हिस्ट्री क्लेक्शन या नि कि पिछलिया आपके देखी जाएगी आपकी फैमली में किसी को था नहीं था किस तरीके से फिजिकल एग्जामिनेशन यानि कि आप बाहर से देख के बता सकते हैं कि इसको हैपिटैटिस यहां होता है कि लिish और फिर बर की टिस्फ वह वहाँ से लिए जाते और उनको फिर मैक्रोस्कोप के अंधर देखा जाता है कि इनमें हाणाजवाइरश है पेशेंट को कितनी थगाबट है, उससे साप सस गो क्या दिना चीए रेस्ट देना चीए, हास्पिटलाइज करना चीए Nep пери Perfect हैं कं सतंत्र में है यह किया है छिए में कं सत्रमी मात्रा कमें था लौ नदेना या ट्रेमिंटो Śूल होने है चाले उसके द्धकी हैं 이ाए देने चाहिए इसके लाबा eletrolite देना जाए हमें या फिर anti-matic drug समय देनी चाहिए तो यह hepatitis A का होगा है अब हम B की बात करते हैं तो hepatitis B है वह क्या करता है बहुत खतरना कवाला होता है मैं आपको बताया था लिवर फेलियर तक यह जा सकता है तो rest कि राफ़ यहां भी treatment की बात आते हैं मैं आप गए से बता दो के treatment कौन करता है अग्याइब और यहां किसी भी तरीके नहीं है तो ना तो मैं यह जिम्हा है मैं nессesti दिग्री अइन भुष जलिए नुकलियोसाइड या नुकलियोटाइड ठीक है इनको आपका टीनोफोवर एदेनोफोवर लेमेविलें यह सारी चीज़ें लास्ट क्या करना पड़ेगा लिबर ट्रांस्प्लांट करना पड़ेगा हैपिटैटिस C की यदि हम बात करें तो कोई भी वैक्सी में आप 5 यह थे चलिए हैंड इसकर रहे हैं इसको जरूत नहीं कुछ करनेगी हम थो उसको जरूत नहीं है क्योंकि फास्व म typical disease है टो कुछ निबर नॉर्मल को सब्सक्राइज हो स्कर में dit ठीक है और नॉर्मल जो चीज़े हैं डाइट वगेरा जो हमने ए में किया तो सारी चीज़ें इ में भी कर देनी हैं अब में फंक्शन आता है आपका प्रिवेंशन यानि कि सर हम करें क्या कि हमें हो ही ना अगर आप होस्पीटल का मुहीं न देखना पड़े अगर आप होस्पीटल का मुहीं देखेंगे तो डॉक्टरों का घर कैसे चलेगा ठीक है चले एक इससे होता है गंदा मानी पीने से खराब खाना खाने से तो हमें क्या करना है गुड़ पर्सनल हाइजीन मैंटिन करनी है एक हटी लात करनी है एस पॉर्स केलना है क्योंकि हमारी बोडी के अंदर क्या बन रहे हैं तो प्रस्ट को निकालने के लिए म कैन लिवर को ही क्यों डेलां करें अम थोड़ लहां पर होलाएं तो हमारा जो शुर्प है वो निख़रा है पुसीना निकलेगा मत दूंसे कि या बेखेलहएं पानी पानी आपको पीना है और वह वाली ट्रिंग को बिलकुल नहीं ही पीनी है और aimerी आप पिते भी है लिमिट में ति मातिए वैक्सिनिश्न गराए देनी है आपको टीप क्वाइंटई कॉर्यंटी N में रहना है चेक प्रोपर हम क्या कहे रहते है। Unprotected Sex, तो जब भी आप sex करें, तो हमेज़ा किसका यूज करें। Condoom का यूज करें। Use sterile syringe, ठीक है, syringe यदि body fluid का कोई transmission होता है, जैसे blood का transmission होता है, तो उसमें हमेजा किसी syringe यूज करनी चाहिए, sterile syringe यूज करनी चाहिए, stress को avoid करना है। अब्सर्व दा रूल आफ एंटी एपीडेमिक रिजिम ठीक है डू नोट पीरिंग्स टैटूस इंगरेंटेवल प्लेसेज कुशनेवल प्लेसेज ठीक है फॉलो दा रूल सो पर्सनल हाईजीन को रूल करना है वेक्सिनेशन को मेंटेन करना है क्या चीज़ें होती है कान छि जिसकार प्लिकेशन की betting सर क्लिकेशं को सकते हैं इसके प्लिकेशन हो सकता है लिट्रिवर सोऊता है और हेपेटु अंदर आती है लास्ट हो जाएगे क्हा लिबर फेल नमर से बगबान को प्यारे AID तो इसके लिए हमें ड्रिंक बिल्कुल भी नहीं करनी है और सारी चीज़ों का में ध्यान रतना है परस्ट आपको हैपिटाइटिस जो है वह बिल्कुल समझ में आ गया होगा वह समरी बाला जो पार्ट है चेप्टर है इसका स्कीन्षोट आप जरूर ले यहां से आपके जरूर रहें तेश से प्यार करें माता प्यता से प्यार करें जहन